तो बनते हैं question number 8 की तरफ a statue 1.6 meter tall stand on the top of the pedestal एक pedestal है जिसके उपर एक statue रखा हुआ जिसकी height 1.6 meter tall तो हमें एक pedestal बनाने question number 8 and exercise है हमारी 9.1 एक pedestal है और एक pedestal के ऊपर एक statue रखा हुआ है क्लियर एक pedestal है और pedestal के ऊपर एक statue रखा हुआ है और यह प्रश्चल की height है वो 1.6 meter tall है क्लियर फॉआप वाइंट ऑन दे ग्राउंड अब यहां पर ग्राउंड है और ग्राउंड पर एक यहां से एंगिल ओफ ग्राउंड ऑफ यह एंगिल ओफ एलेवेशन ऑफ ताप अप दे इस्टैच्व के टॉप का एंगिल अफ ऐलेवेशन बन रहा है 60 डिग्री अंडा फों दो सेम प्टॉइंड ऑफ एलेवेशन अफ टॉप अप इस्टल इस्टैव और प्डेस्टैश तो देखिए सबसे पहले हमने इसे लेट कर लें मालिया कोई A, B, Statue है B, C, Pedestal है और D कोई Point है तो लेट B, C, V, N, E Pedestal And A, B, V, A 1.6 meter tall statue Clear? The angle of elevation from D Angle of elevation from D To the top of the Kis का top? Statue and pedestal दोनों को एकी बार में लिख देते हैं कि statue और pedestal के top का जो angle of elevation है D से मुक्या है तो पहले आया statue, तो statue का 60 degree और फिर आया pedestal, तो pedestal का कितना है 45 degree respectively पहले भी बताया था फिर से बतारों कि अगर आपको डाइग्राम नहीं दिया हुआ है तो आप बहाँ बनाएंगे और उसके बाद हर चीज को मेंशन करेंगे कि कौन सा प्रेडिस्टल है कौन सा इसमें statue है और कहां से हम angle of elevation बना रहे हैं अब देखिए हमारे पास angle दे रख करते हैं पहले यह 45 डिग्री वाला ले लिजिए या 60 वाला ले ले लिजिए और इंट्राइंगिल डी सी बी या वी सी डी इसमें angle बन रहा है है देखिए हमें base चाहिए और perpendicular हाइपोटेंडस से कोई भी मतलब नहीं है अभी तो टैल लगाएंगे इसमें तो टैन टी टाइक पॉस टू परपेंडिकलर अपॉन बेस होता है एंगल बन रहा है इसमें 45 डिग्री का और फरपेंडिकलर है हमारा bc और base है हमारा dc क्लियर 45 की बैल्व की वेलिए ओसी है वं ना हमें bc पता है ना हमें dc पता है लेकिन यहां से हमें यह पता लग गया कि dc और बी सी हापस में कैसे है एं इकवल क्लियर सेकन्ड ट्राइंगल dva awhile c a में या ac d in ट्राइंगिल एसी डी में इसमें एंगिल बन रहा है टैन सिक्स्टी एक्वल्स टू परपेंडिकुलर एसी और बेस डी सी के लिए टैन सिक्स्टी की वेलिव हैं अंडरूट 3 और एसी देखें एबी प्लस बी सी अबी प्लस बी सी अपॉन में डी सी और डी सी किसके बराबर है बी सी के आगे मेंशन कर दें फॉम एक्विस्टि नंबर वन क्रॉस मल्टीप्लाइ कर दें तो बी सी अंडरूट 3 एक्वल्स टू एबी की वेली दे रखे हैं 1.6 प्लस बी सी इस BC को उठाके दर लेके आजाएं तो BC under root 3 और यह दूसरा वाला BC भी धरी आजाएगा और right hand में बचेगा हमारा 1.6 अब यहां से हम BC common ले सकते हैं तो बचेगा हमारे पास under root 3 minus 1 equals to 1.6 under root 3 minus 1 को आप ले जा सकते हैं 1.6 के upon में तो यह आ जाएगा अब नीचे अंडर रूटे तो उसे रेशनाइट भी करना होगा तो अंडर रूट 3 plus 1 से हम multiply करेंगे and divide करेंगे तो 1.6 अंडर रूट 3 plus 1 अपवान में हो जाएगा जोगा a minus b into a plus b a square minus b square अंडर रूट 3 square minus 1 square तो 1.6 अंडर रूट 3 plus 1 अंडर रूट 3 का square 3 और 1 का square 1 1.6 अंडर रूट 3 plus 1 अपवान में हो जाएगा टू तो से डिवाइड कर लीजिए तो 0.8 तो 0.8 अंडर रूट 3 प्लस 1 मीटर तो क्या आ गया है यह आ गया हाइट आप दा पेडिस्टर लिए नोट कर सकते हैं उच्छन नोबर 9 पर आते हैं अंगल अफ अप यहां पर प्र अबजक्त हैं एक टॉबर है और बिल्डिंग और धियान रहे हमेज़ा टॉबर बिल्डिंग से बढ़ा रहेगा और जो नेच्छल चीजें हैं हमारी जैसे कि माउंटेन हैं क्लिफ है यह हमेज़ा हमारी जो मैन धिन्गें उनसे हमेसा बड़े रहेंगे अगर किसी कोश्चन में आते हैं तो तो नमबर नाइन है हमारा एक हमारे पास बिल्डिंग है और दूसरा हमारे पास टॉबर है तो एंगल of elevation of the top of the building or the foot of the tower tower के foot से building के top का angle 30 degree बन रहा है means यह जो angle बन रहा है वो 30 degree है and the angle of elevation फिर से angle of elevation means नीचे से उपर की ओर दिखा जा रहा है of the top of the tower tower के top को from the foot of the building is 60 building के foot से वह आ रहा है 60 डिग्री इप टावर इस 50 मीटर हाइट अब टावर दे रखा है 50 मीटर हाई तो आपको इसमें बताना है find the height of the building building की height निकाल लिए तो यहां पर हमारे पास AB इसे ले लिजे इसे PQ तो let AB क्या है वी आ विल्डिंग एंड PQ वी आ 50 मीटर टॉल टॉबर के लिए एंगिल ओफ एलेवेशन ओफ टॉप ओफ दा बिल्डिंग बिल्डिंग के टॉप का एंगिल ओफ एलेवेशन फ्रॉम फुट ओफ दा टॉवर इस देखिए फुट ओफ दा टॉवर से बिल्डिंग के टॉप का एंगिल ओफ एलेवेशन बन रहा है और इसके बाद एंगिल ओफ एलेवेशन ओफ टॉप आप दा टॉबर तो इसे आप नोट कर लीज़ें डेटर लगा दे रहा हूं फॉट आप दा बिल्डिंग और बिल्डिंग के फुट से टॉबर के टॉप का जो एंगिल बन रहा है वह कितना है सिक्स्टी डिग्री देकिए विल्डिंग के फुट से देख रहे हैं तब बिल्डिंग के फुट से देखोंगे दो एंगिल है एक 30 और 60 जो एंगिल बढ़ा होगा उसके सामने वाला अब्जेक्ट तो बैसे भी बढ़ा होगा पता है ना को ट्राइंगिल में सबसे बड़ और ट्राइंगल बन रहे हमें इस ट्राइंगल में कुछ नहीं पता है एंगिल के यावा लेकिन फी यहां से बेष्द काल लें फेंट त्राइंगेल पी-क्यू-बी में पर्पेंटिकलोर पता है बेस निकालना है तो लगेगा तैन ठीटा एक पुस्टू-पी अपॉन-बी और ठीटा की वैल्यू है 60 और पी है हमारे पास 50 और बेस का नाम है हमारे पास बी-क्यू और इसकी वैल्यू हो जाएगी अंडरूर्ट 3 अपान बी-क्यू बी-क्यू अंडरूर्ट 3 के पास पहुचाए और फिर अंडरूर्ट 3 को बीक्यू भी जगप पहुचाए तो इसके बाद हमारे पास यह बेस पता लग गया अब इंट्राइंगिल एबी-क्यू इसमें एंग्ल बन रहा है 1030 देखिए हमें इसमें परपेंटिक्लर और बेस चाहिए तो पैन लगाएंगे तो 1030 प्लस टू एबी-क्यू एबी-क्यू अपान बी-क्यू एबी-क्यू एबन अपन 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 अंडरूर्ट 3 और एबी हैं हमारे पास फाइंड करना है और इक्यू है 50 अपन अंडरूर्ट 3 यह थोड़ा सा ध्यान रखिए इसके अपन में है अब यह नंबर इधर और यह नंबर इधर तो एबी-क्यू तो ओजाएगा एबी-क्यू अंडरूर्ट 3 यह इदर पहुंचेगा और यह इदर पहुंचेगा इक्वल्स टू 50 अपन अंडरूर्ट 3 है इसे भी आप पहुंचा दीजिया पॉन में तो यह हो जाएगा 50 अपन 3 इसे मिक्स तंबर में चेंड कर दें तो 3 से डिवाइड करेंगे 3 बंजा 20 3 618 16 थोल्ट 2 अपन 3 मीटर तो यह आ जाएगी हाइट अप दा बिल्डिंग के लिए नोट कर सकते हैं सब्सक्राइब कर दोनों के बीच में एक पॉइंट हमें निला है रोट पर जहां से एंगल अफ एलेवेशन अप दो पॉइंट से कितनी कितनी दूरी पर है लैट कर लिया हमारे पास दो पोल है एक कोल हाइट के एक कॉम ले लिया अबी और दूसरा ले लिया पीक्यू और और इन दोनों के बीच में जो रोड है वो 80 मीटर की 80 मीटर बाइड है उन दोनों के बीच में एक पॉइंट है जहां से उनके पोल के टॉप का एंगल अफ एलेवेशन 69 30 डिगरी है देखिए अगर आइंगल बराबर होता तो पॉइंट बिल्कुल बीच में होता अब पॉ यहां से इसका एंगल ऑफ एलेवेशन इसके जाधा पास में है तो इसका हो गया 60 डिगरी और एक दूसरे वाले से जाधा दूर है तो इसका हो जाएगा 30 डिगरी क्लियर तो लेट एबी एंड पी क्यू आर टू पोल्स ऑफ एक्वल हाइट दोनों आपस में कैसे हैं अफन मम फेरी के संद आपस मैं को एक यहां से अंगल अलेवा से अंगल अलेवेशन अन adeमालेवेशन और एक उर एक तो अलेवेशन आ है फिए टॉप ओफ पोल्स आर एंगल सब एलिवेशन प्रॉम एंप टॉप पोल्स आर 60 डिग्री एंड 30 डिग्री डिग्री रेस्पेक्टुली के लिए यहां से एंगल पहले वाले का 60 दूसरे वाले का 30 तो यहां से लैट कर लें इतनी डिस्टेंस मालने हमने यह एक्स है और यहां से यहां तक कितनी हो जाएगी इसके बाद 80 माइनस एक्स फिर इसके बाद लेट कर लेया हमने एम क्यू इक्वल्स टू एक्स है तो बी एम हो जाएगे 80 माइनस एक्स और यह मीटर में चल रहा है क्लियर तो दो ड्राइंगल हमारे पास पर्पेंडिकुलर और बेस में ही ल 300 टैन 60 मों स्टू पर्पेंडिकलर रोगया पी क्यू और विए होगया आम क्यू एक्स इक्स अंडर रूट 3 और पी क्यू हमें पता नहीं है और अम क्यू अंग हमारे पास है एकस तो यहां एकस इधर पहुँश ज Working twoपी क्यू एक्स эфф नेक्स्ट इसके वाद ट्राइंगल है एवी म में इसमें लगाना हमें 1030 तो 1030 पॉल्स टू हो जाएगा एवी अपॉन वी एम 1030 की वैल्यू बन अपॉन अंडरूट 3 एवी पीक्यू के बराबर है तो इसके जगे हम पीक्यू लिख सकते हैं और बी एम है 80 माइनस एक्स ठीक है और यहां मेंशन कर दें कि एवी और पीक्यू आपस में इक्कोल है क्रॉक Caveूट करदें यहां पर इसके बाद को 80 माइनस एक्स एक्स टू हो जाएगा पीक्यू अंडरूट 3 और पीक्यू की जो वैल्यू है वह है एकस अंडरूट 3 को 80 माइनस एक्स एकस अंडरूट 3 इंटू अंडरूट 3 यह कहां से आया हमारे पास from 1 80-X हमारा left hand side में हैं और अंडर रूट 3 की जब अंडर रूट 3 से multiply करेंगे तो बन जाएगा 3X अब इस 3X को उठा के लेके आ जाएंगे left hand में हो जाएगा माइनस का 1-X दे रखा है बराबर में 80 तो यह माइनस का 4X equals to 80 और यह भी माइनस का वा जाएगा माइनस से माइनस कैंसल 4 से इसे कैंसल करा तो X की वैल्यू आ जाएगी 20 मीटर इसका मतलब है यह पोल जो है वो पॉइंट जो है पहले बाले पोल से कितना दूरी पर है 20 मीटर की दूरी पर एंड यह आ जाएगा मारा इसे पुट कर दें हाइट अब दा पॉल निकालने के लिए तो बन में पुट कर दें तो पी की विक्वास टू आ जाएगा 20 अंडरू 3 मीटर के लिए तो हाइट अब दा पॉल यह आ गए अब जो पॉइंट एम है तो एम इस 20 मीटर अवे फ्रॉम फर्स्ट पॉल एंड 80 माइनस 20 कितना बचेगा मारे पास 60 मीटर 80 माइनस एक्सी माना है ना अबने अगर यहां से 20 मीटर की दूरी पर है तो यहां से 60 मीटर की दूरी पर होगा 60 मीटर अवे फ्रॉम सेकेंड पॉल और हाइट पॉल यह आ चुके हैं के लिए नोट कर सकते हैं कुशन नमर 11 पर आते हैं टीवी टॉबर स्टेंट बर्टिकली ओना बैंक ऑफा कैनल डाइग्राम आपको दे रखा है तो यह कोई टीवी टॉबर है जिसका ते मेंचन है अबी और यह कैन केनाल का यह यह बैंक है यह कैनाल का दूसरा बैंक है किनारा अपोजित दा टॉबर दा एंगल आफ एलेवेशन इस सिक्सी फ्रॉम अनेदर पॉइंटी मिटर अभे फॉम इस पॉइंट से 20 मिटर पीछे दूर और लाइन जोएंट पॉइंट टॉइंट पॉइंट पॉइ कोऔर की हाइट भी निकाल लेए और कैनाल की चौडाई भी निकालनी तो इसमें इसमें दी टेक्षे ये केर लें ह благ curls कि फैसे ये ये बिनिकालना है औन Jubetas में हिरने की ज़रूरत नहीं है सबसक्तरे में एंटम्व अगनल well तो 1060 इक्वल्स टो हो जाएगा AB अपॉन BC 1060 की वैलू होती है अंडर रूट 3 AB हमें पता नहीं है और BC भी नहीं पता है BC को अधर बेज जें तो BC अंडर रूट 3 इक्वल्स टो AB equation number 1 क्लियर इन ट्राइंगल ABD दूसरा ट्राइंगल अब एंगल बन रहा है 30 और यह जो पॉइंट है वो 20 मीटर की दूरी पर है परपेंटिकुलर AB और बेस देखें बार बार बता रहा है अगर आपने एंगल देख लिया हो कहीं ट्राइंगल यह मत ले लेना राइट ट्राइंगल लेना है तो ABD इसमें लगाएंगे हम 10 30 तो परपेंटिकुलर है हमारे पास AB और बेस हमारे पास BD तो 10 30 की वेल्यू बन अपॉन अंडरूट 3 AB हमने उपर निकाला है in the term of BC और BD को लिख सकते हैं BC प्लस 20 BC प्लस 20 और इस AB को लिखा है हमने जो भी वो आया है question number 1 से cross multiply कर दें BC प्लस 20 equals to यह ज़र कहुंच गया अंडरूट 3 की multiply अंडरूट 3 में करेंगे तो हो जाएगा 3 BC अब BC को ठाके दर लेगे आ जाओ तो माइनस का हो जाएगा और एक BC अल्रेडी है यहां पर और बराबर में 20 को भी भी माइनस का हो जाएगा तो यह हो जाएगा मारा माइनस का 2 BC equals to माइनस का 20 माइनस से तो माइनस कैंसल टू बन जा तू टैन जा तो बीसी की जो बैल्यू आ जाएगी वह जाएगी टैन मीटर क्लियर मीज हमारे पास कैनल की विथ आ गए और हमें निकालना है इसे लिख दें विथ ऑप कैनल इसके बाद निकालना है में हाइट अब दा टौबर देखें टौबर की हाइट जो है एबी इक्कोस टू बीसी अंडरूट थ्री तो इसे पुट कर दें बन वे तो एबी इक हो जाएगा टैन अंडरूट थ्री यह क्या हो जाएगा हमारा हाइट ऑफ टौबर क्लियर नेक्स्ट कोश्चन की तरफ बढ़ते हैं यह कोश्चन नमबर 11 था ट्वैल देखिए फॉम आ टॉप आप सेवन मीटर हाइव बिल्डिंग को बड़ा द्यान से समझें क्योंकि हम तो सेवन मीटर उची बिल्डिंग है यहां इसके टॉप से इसके टॉप से देखा गया है एंगल ऑफ एलेवेशन मतलब यहां से भी एंगल ऑफ एलेवेशन देखा जा रहा है मीस जो सामने वाले चीज देखी जा रही है वो इससे भी उची है मतलब यहां से बन रहा है उ तोप का एंगल कि 60 डिग्री तो यह हमारा केविड टॉबर है एंड एंड एंगल ऑफ डिप्रेशन ऑफ इस फुटि डिग्री फुटिफवाइव और इस टॉबर के फुट का जो एंगल ऑफ डिप्रेशन है वह है 45 डिग्री समझ रहे है विल्डिंग के टॉप से यहां से देखा गया टॉप को देखा गया तो 60 बॉटम को देखा गया तो 45 आगे पूछ रहा है इसमें डिटर्माइन दा हाइट अब दा टॉपर बहुत आसान है देखिए हमारे पास माल लिए हमने ए बी कोई 7 मीटर बिल्डिंग है और पी क्यू कोई टॉबर है यहां पर एक क्वाइंट माल लीजे ए तो लेड़ ए बी वी आ 7 मीटर टॉल बिल्डिंग एंड पी क्यू वी आप केवल टॉबर ठीक है एंगल कहां से देखिए आ रहा है यह से एंगल प्रश्यशंके पिर्वेकल टॉबर आप लीजे एंगल प्रश्यश्यश्यल जाल कहां से देखा यह रहा है और रहा y panels ए टू दा टॉप और एंड बॉर्टम टू टू टॉप एंड बॉर्टम ओफ टॉवर और एंगिल्स कितना है 60 एंड 45 डिग्री प्रस्पेक्टिवली एक लियर जो भी चीज़ हमने बनाई है उसे हमने सब डिस्क्राइब कर दिया जो आपको लेंग वहां पर एक्स्पेंड कर सकते हैं कि मैंने क्या बनाया है कौन से टॉबर है कौन से बिल्डिंग है एंगिल अप इसे लर्न भी करें ठीक है तो अब इस तो ओडो ट्राइंगल बन रहे हैं अगर यह 45 है तो यह भी 45 होगा अल्टराणीटिव इंटीर्य राइंगल वी यह दो ईन लाइन परलल है तो इस ट्राइंगल में A B Q में इंट्राइंगल A, B, Q में एंगल बन रहा है 1045 क्योंकि perpendicular हमें दे रखा है base हमें find करना है तो A, B upon B, Q 1045 की value 1 A, B है 7 और B, Q हमें find करनी है तो जब multiply करेंगे हम cross तो ये B, Q भी कितना आ जाएगा 7 meter क्लियर जहां नहें जहां भी एंगल 45 डिग्री आएगा तो जतना perpendicular होगा अतना ही base होगा क्यों क्योंकि 1045 की value 1 होती है देखिए अब A, B, जो line है ये line ये सीधे जा रही है इसके बराबर तो ये QE के बराबर होगी QE और ये कितना है 7 meter क्लियर तो अब इस ट्राइंगल में PAE में हमें base पता है और perpendicular निकालना है तो PAE में 1060 बनेगा इसमें परपेंडिकलर PE base AE PE और EA ये इसकी value अंडर रूट 3 और PE दे रखा है इसमें कुछ नहीं दे रखा है और EA, EA 7 cross multiply कर दे तो PE equals to 7 अंडर रूट 3 meter clear? height of the tower निकालना है तो टू पार्ट्स में break है ये height of tower PE plus EQ PE की value है 7 sorry, PE PE हमने अभी find किया है 7 अंडर रूट 3 और EQ कितना है? तो 7 अंडर रूट 3 plus 7 7 common ले ले तो अंडर रूट 3 plus 1 meter clear? तो ये आगे आपका height of the tower note कर सकते हैं question number 13 पर आते हैं and as observed from a cut stop of 75 meter high lighthouse from the sea level sea level से 75 meter उच्चा एक lighthouse है अब यहां से एक light लगी हुई है ठीक है? the angle of depression उपर से नीचे की और दिखा जा रहा है two ship are 30 and 45 एक का 30 एक का 45 मतलब एक दूर होगा और एक फ़ड़ा पास में है one ship is exactly behind the other on the same side देखिए ध्यान पकिए अगर either side आता है तो आपको एक इधर और एक इधर बनाना है और same side लिखा हो है तो आपको same side ही बनाना है find a distance between the two ship हमें ship के बीच की distance लिखा लिए है तो एक ship थोड़ा पास में है और एक ship थोड़ा सा दूर है माल लिया यह हमारा A light house है B का base है C पर ship है D पर भी ship है एक से बन रहा है 45 degree का angle और एक से बन रहा है 30 degree का angle clear जे तो देखिए और दोनों ship एक दूरे के बिलकुल पीछे है हमें C define करना है तो let कर लिए हमने let A, B, V, A 75 meter high light house clear and C is C नहीं D लिख लेते हैं D is exactly behind C C और D क्या है हमारे दो ship है नीचे लिख लें C and D are ships ठीक है angle of depression angles of depression कहा से from A of C and D are C का है 45 degree and D का है 30 degree respectively देखे अंगल अब depression है मीज उपर से बन रहे हैं तो यह पहला वाला 45 होगा और दूसरा वाला 30 होगा alternative interior angle से वो नीचे स्वेम हो जाएंगे तो निकाल दे A, B, C में अब कुछ नहीं मचा है question में A, B, C में perpendicular दिया हुआ है base निकालना है तो 10 ही लगाएंगे तो 1045 एक्वल्स टू A, B upon B, C 45 की value 1 A, B है 75 B, C हमें find करना है तो B, C की value आजाएगी 75 meter clear इसके बाद दूसरा triangle A, B, D में इसमें भी perpendicular और base लेना है तो हमें 10 30 एक्वल्स टू perpendicular है A, B और base है B, D तो 1030 की value हो जाएगी 1 upon under root 3 A, B है 75 और B, D है वहना B, C plus C, D B, C plus C, D cross multiply करते हैं तो B, C plus C, D एक्वल्स टू 75 under root 3 अब यहाँ से हमने B, C निकाला है 75 यहाँ पुट कर दे तो 75 plus C, D equals to 75 under root 3 75 under root 3 75 को बरावर में ले जाएंगे वह जाएगा माइनस का और 75 को अब ले लेंगे तो distance between 2 ship आजाएगा 75 under root 3 माइनस 1 क्लिया कूशन नममर 14 बराते हैं अच्छाना है उसका जो एंगिल अफ एलिवेशन है आई आप दा गल्स से 30 डिग्री 60 डिग्री बन रहा है और थोड़े टाइम बाद वो बैलून मूब कर रहा है थोड़ा आगी जाएगा उसका जो एंगिल है वो 30 डिग्री हो जा रहा है तो फाइंड डिस्टेंस ट्रेवल वाइदा बैलून दूरिंग दा इंटरवल तो इस इंटरवल में उस बैलून ने कितनी डिस्टेंस ट्रेवल की हमें फाइंड करना है देखिए माल लिया यहाँ पर पहले बैलून था जो की 88.2 मीटर हाइट पर है और यहाँ पर एक लड़की खड़ी है जिसकी हाइट है 1.2 मीटर यहाँ पर उसकी आइज होंगी यहाँ से एंगिल अफ एलेविशन बन रहा है 60 डिग्री आफ्टर सम टाइम थोड़े देर बाद वो कुछ ना कुछ आगे बढ़ेगा माल लिया वो बैलून यहाँ पहुँच गया अब यहाँ से उसका जो एंगिल अफ एलेविशन है वो थोड़ा सा जब दूर जा रहा है तो कम होगा तो कम होके स्ट्रेट लाइन मन जाओ ए तो कम होके एंगिल हो गया 30 डिग्री और हाइट कैसी है सेम है इसलिए 88.2 यह ग्राउंड से है उसकी हाइट यह ध्यान न किएगा ना कि जहां से वो देख रहे है वहाँ से क्लियर कोश्चन को समझना बहुत जरूरी है इससे पहले भी एक कोश्चन था जिसमें एक लड़के की हाइट दे रखी जिसमें गल्स की हाइट दे रखी है इसका मतलब है कि आपको उसकी जो हाइट है गर्ल की वो आपको ग्राउ हाइज की होरीजेंटल लाइन यह है और लाइन ऑफ साइट यह है तो यहां से हाइट काउंट होगी तो बन पॉइंट टू मीटर जो इतनी डिस्टेंस है यह माइनस होगी दोनों तरफ से किलियर इसके नेम मेंशन कर दें A B C और इसे डाल दीजिए P से डाल दीजिए Q तो इंट ट्राइंगिल A B C इसमें एंगिल 60 दे रखता है हाइट है 88.2 तो पहले हम B C निकाल लें तो B C इक्वल्स टू हो जाएगा 88.2 मीटर है और 1.2 मीटर इसमें से कम हो जाएगी तो बचेगी हमारे पास 87 मीटर अंगिला वैली बेसल 60 डिग्री है लगा दीजिए अब 1060 इक्वल्स टू परपेंडिकलर अपॉन बेस B C अपॉन A B 1060 की वैल्यू अंडरूट 3 B C है 87 और A B हमें फाइंड करने है क्रॉस मल्टिप्लाइ करने A B को अंडरूट 3 के पास इधर बचेगा 87 फिर यह अंडरूट 3 जहां A B था वहां आ जाएगा इसके बाद अंडरूट 3 को रेफिलाइच कर दीजिए फंक्शन को क्योंकि अपॉन में अंडरूट है इसलिए तो यह हो जाएगा 87 अंडरूट 3 अपॉन 3 3 से इसे कैंसल कर देंगे तो 29 तो यह आ जाएगी 29 अंडरूट 3 कब यह स्टार्टिंग में बैलूट उस गर्ल से 29 अंडरूट 3 मीटर की डिस्टेंस पर था आफ्टर सम टाइम पहुंच गया क्यू पर तो अब इंट्राइंगिल ए पी क्यू और इसमें एंगिल बन रहा है 1030 तो परपेंडिकुलर पीक्यू और बेस एपी पीक्यू अपॉन एपी 1030 की वैलू बन अपॉन अंडरूट 3 और पीक्यू है हमारे पास जो सेम एबी होगी बही पीक्यू होगी तो यह भी 87 और एपी को हम लिख सकते हैं एबी प्लस बी पी क्लियर क्रॉस मल्टिप्लाइए कर दीजिए तो एबी प्लस बी एक्वल्स टू 87 अंडरूट 3 और यहां से हमारे पास एबी की वैल्यू है 29 अंडरूट 3 इसे यहां पर पूट कर दे क्लियर इसके बाद देखिए यह जो 29 अंडरूट 3 है यहे ब्राबर में हो जाएगा माइनस का sixts बीपी को हो जाएगा 87 अंडरूट 3 माइनस का 29 अंडरूट 3 माइनस कर दीजिए 79 मिसे 79 मिसे Nora ऑसे स्पनेन सेट वाइबचा 58 अंडरूट 3 यह आजाएगगे distance के लिए कुश्च causa नमोर 15 पर आते हैं तो इस्टेट हाइवे लीट्स टू फूट अब दा टॉवर एक हाइवे है जो कि टॉवर की तरफ जा रहा है कि टॉवर समझ रहे हैं विल्डिंग कोई भी किसी भी तरह का बना सकते हैं एक आदमी यहां पर खड़ा हुआ है और वो देख रहा है अमेनिक इस्टेंडिंग अट्रफ टॉवर और अब जर्फ आ कार एंगल ऑफ डिप्रेशन 30 डिग्री यहां पर एक कोई कार आ रही है जो कि टॉवर की तरह आ रहे है तो एंगल ऑफ डिप्रेशन मीज यहां से जो एंगल ऑफ डिप्रेशन बन रहा है वो 30 डिग्री है क्लियर विजिए अप्रोचिंग तुदा फुट अब दा टॉवर बिदा यूनिफॉर्म स्पीड एक कंटीनिव यूनिफॉर्म स्पीड से आ रहे हैं मिस इसकी स्पीड चेंज नहीं हो रहे है इस सेकेंड लेकर अब इसका एंगल ऑफ एलिवेशन सिक्स्टी हो गया तो फाइंड टाइम टेकिन बाइद कार तो रीज दा टॉट अब इस पॉइंट से वो कार कितनी देर में यहां तक पहुंचेगे तो यहां से लेकर यहां तक वो आई है सिक्स सेकेंड में हमें जुरूरत किसकी होती है डिस्टेंस की और यहां पर के चल रहा है टाइम है वो भी कुछ ना कुछ करना पड़ेगा तो एबी कोई टॉबर है पहले कार डीपर थी पिर पहुंच गए सीपर तो लैट एबी वी टॉबर एंगल ऑफ दिप्रेश्टिंट फ्रॉम कहां से यह से ऑफ कार इंक्रीज है थाइटी डिग्री टू शिक्स्टी डिग्री पहले यहां पर थाइटी अंगल ऑप अल्टरनेटेव इंटिरियर एंगल से और यह एंगल हो जाएगा सिक्स्टी के लिए अब हमें चाहिए डिस्टेस और हमारे पास है टाइम तो कुछ ना कुछ तो स्पीड को मानना पढ़ेगा क्योंकि स्पीड को स्टेस्टेस अपॉंट टाइम होता है और हमने माल लिया कि जो कार है कार रीच एड़ फूट आप दाट आप टावर इन ए 1 कि यहां से लिए यहां तक भी जाए कि वह ती टिसेकंड में एंडी स्पीड को भी कुछ लैट कर लो क्योंकि बहुत वैसे यूज नहीं होगा लेकिन कैंसल हो जाएगा लेकिन मैं लेकिन चलेने पडेगा डिस्कान ले लिए इस्पीड इक्वल्स टू फॉर्मला होता है डिस्टेंस अपॉन टाइम तो डिस्टेंस इक्वल्स टू हो जाएगा इस्पीड इन्टू टाइम अब देखिए फॉर्ट डीसी के लिए कि इस्पीड को मिलेट कर लिया है एक्स और टाइम लग रहा है X और time कितना लग रहा है हमने ले लिया है T तो यह हो जाएगा T X और जब बड़े वाले triangle मिलेंगे तो हमें BD लेना पड़ेगा तो BD equals to क्या जाएगा इन दोनों का sum मतलब BC plus CD BC है T X और CD है हमारे पास 6X यह X common ले ले तो यहां हो जाएगा हमारे पास T plus 6 और पास डिस्टेंस निकल गया हुए और जब डिस्टेंस आग चुकी है angle हमें दे रखा है लगा दे इसमें 10 और इंट्राइंगल ABC में एंगल बन रहा है इसमें 60 तो 1060 इक्वल्स टू परपेंडिकलर है AB और बेस है BC क्लियर 1060 की वैली हो जाएगी अंडर रूट 3 और AB हमें पता नहीं है और BC तो BC को हमने लेट किया है भी टी एक्स तो यह टी एक्स चला गया इधर तो टी एक्स अंडर रूट 3 इक्वल्स टू हो जाएगा AB एक्वेशन नंबर वन इसके बाद सेकेंड ट्राइंगल ABD में इन ट्राइंगल ABD में इसमें 1030 इक्वल्स टू पर्पेंडिक्लोर दमारा बहीर आएगा AB वेशन जाएगा BD तो 1030 की वैल्यू है बन अपन अंडर रूट 3 और AB की वैल्यू है टी एक्स अंडर रूट 3 और BD है एक्स टी प्लस 6 और AB की वैल्यू को हमने एक्वेशन नंबर बन से यूज किया है क्लियर एक्स एक्स कैंसल हो गया तो स्पीड हम कुछ भी ले सकते हैं वो तो कैंसल हो जाएग कोई उसका यूज भी नहीं है में हमारा टाइम है क्रॉस पहुंचा बन के पास और अंडरूट 3 पहुंचेगा अंडरूट 3 के पास हो जाएगा 3 और T आल्लेडी महां पर दे रखा है तो 6 इक्वेल्स टूज जाएगा 3T और यह तर जाके हो गया माइनस का तो 6 इक्वेल्स टू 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 बन जा टू थी जा तो कितना आजाएगा 3 सेकेंड मींस कार को सी पॉइंट से फूट अफ दा टूबर तक कहुंचने में 3 सेकेंड लगेगा क्लियर नॉट कर सकते हैं कुश्चिन नमर 16 इन अंगल ऑफ ऐलेवेशन अफ टॉप अफ टॉबर फॉम 2 पॉइंट अद दिस्टेंस ऑफ 4 मिटर और 9 मिटर फॉम दा बेस सब्सक्राइब टॉबर टॉबर के से वी टॉबर दे रखा है कि और इसके बेस से एक पॉइंट 4 मिटर की डिस्टेंस पर एक फॉइंट 9 मिटर दोनों इस दिस्टेंस यहां से है 20 से मां समझेना मतलब पहला बाला पॉइंट यहीं से 4 meter की distance पर है और दूसरा वाला point यहीं से 9 meter की distance पर है means यह complete 9 है और यहां से यहां तग अगर हमने पहला point P let किया है तो वो 4 meter की distance पर है कोई भी tower है उसे हमने माल लिया A B और इंदा सेम स्टेट लाइन तो सेम स्टेट लाइन में है विदार कॉम्प्लीमेंट्री एंगल ऑफ एलिवेशन कैसे है 4 meter की दूरी पर और 9 meter की दूरी पर जो बन रहे है इस point से वो दोनों आपस में कॉम्प्लीमेंट्री ये और है हमें हाइट हम दहार कि दिया 6 meter स्टेट तो कॉम्प्रीमेंट्र एंगल कौन से होते हैं इससे हम यहां से मिला दें पी से है अग्यूक्ते हैं क्यों जेसे होते हैं ऐसे A, B क्या है, V a tower and P is 4 meter away from foot of tower and Q is 9 meter away from foot of the tower, clear? angle of elevation are, तो एक को माना है अबने theta और दूसरा माना है 90 minus theta, simple है, दोनों triangle में लगा ले, A, B, P और A, B, Q में, तो इन triangle, A, B, P में, इसमें बन रहा है N, 90 minus theta हो जाएगा, perpendicular है A, B, और हमें base है P, B दिया हुआ, देखे, 10 90 minus theta, complementary angle tangent का होता है, quad tangent, तो 10 change हो जाता है हमारा quad में, तो 10 90 minus theta हो जाता है quad theta, A, B की जगा, A, B, और P, B की value है 4 meter, clear? इसे यहीं छोड़ दे, इसके बाद, in triangle A, B, Q में, इसमें भी लगा दे, इसमें बन रहा है 10 theta, perpendicular हमें चाहिए, और base हमें दे रखा है B, Q की value, तो B, Q लेंगे, तो 10 theta, तो ऐसी रहा, A, B, B, ऐसी रहा, और B, Q की जगा हम लिख सकते हैं 9, clear? देखे, 10 theta और quad theta, दोनों आपस में एक दूसरे के opposite होते हैं, मतलब उल्टा होता है, 10 बराबर, 1 upon quad, quad बराबर, 1 upon 10, तो अब इस 10 को लिख सकते हैं, 1 upon quad theta, और ये, A, B upon 9, के में 10 को change किया हैं, quad theta की value है, A, B upon 4, तो 1 upon quad theta की value, मतलब इसे उल्टा कर रहे हैं, तो ये उल्टा हो जाएगा, तो ये हो जाएगा, 4 upon A, B, equals to A, B upon 9, समयन में आया हैं, बहुत ही simple question है, बहुत बहुत सी चीज़ में chain करनी है, 9, 4 जाव जाएगा, cross multiply करने पर 36, और A, B into A, B हो जाएगा, A, B square, यहां से square आईए, इनन square root चल जाएगा, और 6 आता है, इसका square root, यह अंडरूट से कोई भी value निकल के आती है, वो plus minus में आती है, लेकिन आप distance, height निकाल रहे है, तो क्या होगा, वो plus की ही आएगी, distance negative नहीं होती है, तो height of the top आजाएगी 6 meter, ही तो परूब परना था, तो यह आपका chapter number 9, application of probability complete हुआ,